आथियों, गीता प्रेश ने अपने सो वर्षों की ये आत्रा एक ऐसे समय में पूरी की है जब देश अपनी आजादी के 75 वर्ष मना रहा है। इस तरह के योग केवल सही योग नहीं होते। 1947 के पहले भारत ने निरंतर अपने पुनर जागरण के लिए अलग-अलग शेत्रों में प्रयास किये। अलग-अलग सहुस्थाओं ने भारत की आत्मा को जगाने के लिए आकार लिया। इसी का परणाम था कि 1947 आते आते भारत मन और मानस से गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए पुरी तरह तयार हो गया। गीता प्रेस की स्थापना भी इसका एक बहुत बड़ा आधार बनी। और गुरु परंपरा लगबग नश्ट कर दिये गए थे। ऐसे मैं स्वाबाविक था कि ज्यान और विरासप लुप्त होने की कगार पर थे। हमारे पुज ग्रंथ गायब होने लगे थे। जो प्रिंटिंग प्रिंद भारत में थे। वो महंगी किम्मत के कारण सामान्य मानवी की पहुंच से दूर थे। आप कल्पना करिए। गीता और रामान के बिना हमारा समाज कैसे चला रहा होगा। जब मुल्यों और आदर्शों के स्त्रोथी सुखने लगे तो समाज का प्रवाब अपने आप थमने लगता है। लेकिन साथियों हमें एक बात और याद रखनी है। हमारे भारत के अनादी आत्रा में ऐसे कितने ही पड़ाव आए हैं। जब हम और और जादा परिश्कृत होकर के निकले हैं। कितनी ही बार अधर्म और आतंक बलवान हुआ है। कितनी ही बार सत्य पर संकट के बादल मन राए हैं। लेकिन तब हमें स्रीमत भागवत गीता से ही सबसे बड़ा विश्वात मिलता है। यदा यदा ही धर्मश्च्य गला निर्भावती भारत अभ्यत्थानम अर्धमश्च्य तदात्मानम सुजाम वहम। अर्थात जब जब धर्म की सत्ता पर सत्य की सत्ता पर संकट आता है। तब तब इस्वर उसकी रक्षा के लिए प्रकट होते है। और गीता का दसवाद द्याय बताता है कि इसवर कितनी ही विभूतियों के रुपे सामने आ सकता है कभी कोई संत आकर समाज को नई दिशा दिखाते हैं तो कभी गीता प्रेश जैसे सहुंता है मानिविय मुल्यों और अधर्शों को पुनर जीवित करने के लिए जन्म लेती है इसलिए ही उन्डिसो तैइस में जब गीता प्रेश ने काम करना सुरू किया तो भारत के लिए भी उसकी चेतना और चिंतन का प्रवाध तेज हो गया गीता समेत हमारे धर्म गरंथ फिर से घर घर गुझने लगे मानस फिर से भारत के मानस से हिल मिल गई इस गरंथों से पारिवगर्ण परंपनाएं और नई पीडिया जूडने लगी हमारे पवित्र गंथ आने वाली पीडियों की थाति बनने लगे झाल झाल